प्रेज द लॉर्ड. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज सुबह की प्रार्थना में। और प्रार्थना में जाने से पहले हम परमेश्वर के वचन की ओर देखेंगे, फिर हम आपके लिए और आपके परिवार के लिए प्रार्थना करेंगे। आप हमारे साथ में इस प्रार्थना में बने रहें। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं उत्पत्ति की किताब उसका 16 अध्याय और 11 पद से, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
और यहोवा के दूत ने उससे कहा, देख तू गर्भवती है और पुत्र जनेगी, तू उसका नाम इश्माएल रखना, क्योंकि यहोवा ने तेरे दुख का हाल सुन लिया है। आमीन।
दोस्तों, यहाँ पर कुछ इस प्रकार से हुआ, जब हाजिरा गर्भवती हुई तो सारा और हाजिरा के बीच में गड़बड़ी हो गई। सारा ने हाजिरा को दुख देना शुरू कर दिया, जिस कारण परेशान होकर हाजिरा उनके घर को छोड़कर भाग गई। अब्राहम को सारा को छोड़कर भाग गई। जब वो जंगल में थी तब परमेश्वर के स्वर्गदूत ने उसे दर्शन दिया और उससे कहा कि तू गर्भवती है, तू एक बच्चे को जन्म देगी, तो उसका नाम इस्माइल रखना, और परमेश्वर ने तेरे दुख को सुन लिया है।
Yes.
परमेश्वर ने तेरे दुख के हाल को सुन लिया है। इसलिए वो उससे कहता है कि तू वापस जा और उन्हीं के पास रह। दोस्तों, हम यहाँ पर देखते हैं हमारा परमेश्वर हमारे हाल को जानने वाला परमेश्वर है, हमारे दुखों को जानने वाला परमेश्वर है।
Yes.
यहाँ पर नहीं लिखा कि हाजिरा ने प्रार्थना की, नहीं, हाजिरा ने कोई प्रार्थना नहीं की, लेकिन फिर भी परमेश्वर का वचन उसके लिए कहता है कि परमेश्वर ने तेरे हाल को सुन लिया है।
Yes.
उसकी मन की आवाज़ को परमेश्वर ने सुन लिया, उसके दुखों को परमेश्वर ने देख लिया और परमेश्वर ने उसके दुखों को उसे छुटकारा भी दिया।
Yes.
दोस्तों, इसी प्रकार से आज सुबह में मैं आपसे भी कहना चाहूंगा, हो सकता है आपके जीवन में भी दुख हों, समस्याएं हों, परेशानियां हों और आप दिन रात आंसू बहा रहे हों, आप अकेले पड़ गए हों, कोई आपके साथ में ना हो, आप व्याकुल हो रहे हों, तो मैं आपसे कहूंगा कि आप निराश न होएं, आप निराश न होएं, क्योंकि प्रभु यीशु ने आपके दुख का हाल जान लिया है, आपके दुख का हाल प्रभु ने सुन लिया है।
Amen. Hallelujah.
प्रभु को पता है कि आप कैसे दुख से होकर गुजर रहे हैं, कैसी समस्या से होकर गुजर रहे हैं, और प्रभु बहुत जल्द आपको उस समस्या से छुटकारा भी देंगे, क्योंकि हम ऐसे ही परमेश्वर पे भरोसा करते हैं जो हमारे दुखों को आनंद में बदलता है, जो हमारे आंसुओं को पोंछ डालता है, जो हमें कभी भी अकेला नहीं छोड़ता, जो हमें समस्याओं में नहीं रहने देता है।
Yes. Yes. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Yes.
उसने हमारे दुख को देखा है, उसने आपके दुख को देखा है, तो निश्चय आपको उस दुख से छुटकारा भी देगा, उस दुख से आपको बाहर भी निकालेगा।
Yes. Amen. Yes.
जिस प्रकार उसने हाजिरा के जीवन में किया, उसी प्रकार से प्रभु आपके जीवन में भी करेंगे।
Hallelujah.
इसलिए मेरे दोस्तों, आप निराश न होएं, उदास न होएं, परेशान न होएं, चिंतित न होएं, बल्कि ऐसे समय में आप प्रार्थना करें, प्रभु आपकी प्रार्थना को सुनेगा, आपकी मन की आवाज को प्रभु अवश्य सुनेगा, आपकी मन की बात को प्रभु अवश्य सुनेगा और आपके जीवन में आपको उत्तर देगा और आपको इन सब बातों से छुटकारा देगा।
Yes. Yes. Amen.
सो प्रभु आपको आशीष दे।
आमीन।
आमीन।
दोस्तों, इस समय होगा जब हम एक गवाही को सुनेंगे किस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह अपने लोगों की मन की आवाज़ को सुनकर उनकी प्रार्थनाओं का उत्तर दे रहा है।
यस, आमीन।
उसके बाद हम प्रार्थना में जाएंगे। आप हमारे साथ में इस प्रार्थना में बने रहें।
नमस्ते तो भाइयों, मेरा नाम देवेंद्र कुमार है। कुछ दिनों पहले मैंने सिस्टर Amrita और ब्रदर पीके को कॉल किया था कि मैं कुछ प्रॉब्लम में चल रहा हूँ, फाइनेंशियली बहुत परेशानी चल रही है मेरे जीवन में, और उन्होंने मेरे लिए प्रार्थना करी और प्रभु यीशु ने मेरे लिए मार्ग निकाला। मैं धन्यवाद करना चाहूँगा परमेश्वर का कि उसने मेरे लिए मार्ग निकाला, और धन्यवाद करना चाहूँगा सिस्टर Amrita का, ब्रदर पीके का कि उन्होंने मेरे लिए प्रार्थना करी और इस मुसीबत के समय में मुझे, संकट में मुझे बाहर निकाला। धन्यवाद। परमेश्वर आशीषित करे। आमीन।
सो हम परमेश्वर पिता का आज की सुंदर सुबह में सुंदर सी गवाही के लिए धन्यवाद देते हैं, जिसे सुनकर हम सब उत्साहित हुए हैं। प्रभु यीशु मसीह जो उससे प्रार्थना कर रहे हैं उनके जीवन में ऐसे आश्चर्य कर्म को कर रहे हैं जैसे कि हमने सुना, ऐसे प्रभु आपके जीवन में भी करेंगे। सो प्रभु आपको गवाही के द्वारा आशीष दे। आइए हम सब मिलकर सुंदर सुबह में आज के इस भोर के प्रकाश में अपने प्यारे प्रभु यीशु मसीह से प्रार्थना करें। हम आपको मोटिवेट करना चाहते हैं, आप हमारे साथ मिलकर प्यारे प्रभु से प्रार्थना करें, वो आपकी सुनकर आपके जीवन में कार्य करेंगे। सो आइए प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं सर्वशक्तिमान परमेश्वर पिता, हमारे राजा, हमारे अधिपति, हम आपका धन्यवाद करते हैं पिता, हम आपको आदर देते हैं। प्यारे प्रभु जी, सच में हम आपके नाम को सराहते हैं, स्तुति करते हैं, महिमा करते हैं, आराधना करते हैं। हाँ प्रभु यीशु मसीह, आप स्तुति के योग्य हैं। जिस प्रकार भजनकार दाऊद इस बात को कहते हैं कि स्तुति करते हुए और गाते हुए उसके आंगनों में, उसके फाटकों में प्रवेश करो। हालेलुया। हाँ मेरे परमेश्वर प्रभु, हम ये स्तुति प्रभु जो तेरी तारीफ के शब्दों को गूंज कर तुझे सुनाई पड़ती है प्रभु, ये तुझे भाता है कि जब तेरे लोग तेरी तारीफ करते हैं।
Yes. Yes, Lord.
हालेलुया।
Thank
हाँ परमेश्वर प्रभु जी कि प्रभु आपके अंदर बहुत सारे गुण हैं परमेश्वर, और उन्हीं गुणों के कारण प्रभु हम आपकी तारीफ, महिमा और बड़ाई करते हैं।
you. Yes.
लॉर्ड आप जीवित परमेश्वर हैं, आप पिता परमेश्वर सदा के लिए याजक हैं परमेश्वर पिता, आप पिता परमेश्वर उत्तम परमेश्वर हैं, आप एक अच्छे पिता हैं, आप एक अच्छे दोस्त हैं, एक अच्छे हमसफर हैं परमेश्वर।
Yes. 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 Yes, Lord.
हालेलुया। हमें कभी ना छोड़ने वाले, कभी ना त्यागने वाले परमेश्वर हैं, अनंत काल के पिता हैं।
हाँ।
हालेलुया। स्वर्ग का राज्य देने वाले परमेश्वर हैं खुदावंद। Hallelujah. Yes my Lord, thank you Father, we praise you, we praise you, we praise you Lord Father, because you are holy, holy and holy Lord Father.
Yes. Yes.
Thank you Jesus, you are a great Lord, you are great, you are great and great Lord Jesus.
Amen.
We all are happy today, we all are happy in this morning प्रभु।
Yes.
हम आनंद से भरे हुए प्रभु, हम खुश हैं पिता इस सुबह में प्रभु जी, जो ये सुंदर सुबह आपने हमें दिया है प्रभु।
Hmm. Yes.
धन्यवाद यीशु, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
Thank you, Jesus.
हम आभारी हैं प्रभु और धन्यवादी हैं यीशु मसीह कि रात भर में सुरक्षित रखा, ये सुंदर दिन दिया प्रभु, कि सुंदर दिन में परमेश्वर हम अपने मुंह को खोलकर अपने आत्मा से प्रभु तेरा धन्यवाद कर सकें।
Mm. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you.
Hallelujah, you are a great Lord. Thank you Jesus.
Yes.
उस सिंहासन पर जो आप पिता के दाहिने विराजमान है, हम सबकी प्रार्थनाओं को सुन रहे हैं पिता।
Mm. Yes.
धन्यवाद पिता परमेश्वर। आज के सुंदर दिन में जितने भी भाई बहन बच्चे नौजवान बुजुर्ग प्रभु इस प्रार्थना में शामिल है, एक एक की आप इस समय सुधि ले रहे हैं, एक एक को आप अपनी आत्मा से भर रहे हैं प्रभु, एक एक को पिता आपने अपनी उपस्थिति में रखा है परमेश्वर।
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
आपने कहा मैं तुम्हारे मध्य निवास करता हूँ।
Mm.
हाँ प्रभु यीशु मसीह, आप हमारे मध्य निवास करते हैं प्रभु।
Yes.
धन्यवाद करते हैं प्यारे यीशु मसीह, आप जल्दी ही आने वाले हैं प्रभु, हम सबको लेने के लिए प्रभु, हम सबको पिता उस स्वर्ग राज्य देने के लिए प्रभु।
Yes, Lord. Yes, Jesus. Mm.
और पिता हम धन्यवाद करते हैं सुंदर वचन के लिए प्रभु, जिसके द्वारा आपने बातचीत किया प्रभु।
Yes. Mm.
सच में प्रभु आप हमारे दुख के हाल को जानते हैं पिता, किस परिस्थिति में है प्रभु यीशु मसीह।
Yes.
जैसे कि हाजिरा की सुधि लिया प्रभु, आपने उसके दुख के हाल को सुन लिया प्रभु जी।
Mm. Yes.
प्रभु जी इसी प्रकार यीशु मसीह आज जितने भी आपके बेटे बेटियां जो आपके पीछे चल रहे हैं प्रभु, यदि आज वो किसी दुख में, जब वो किसी को बयान नहीं कर सकते, किसी को बोल नहीं सकते और अंदर ही अंदर मन के अंदर प्रभु जी उस दर्द, उस दुख को, उस पीड़ा को लिए हुए हैं प्रभु जी, जो इंटरनली प्रभु जी जो उनका दर्द है प्रभु, जो दुख है प्रभु, वो बहुत बड़ा है।
Mm. Yes. Yes.
और आपने देख लिया, आज वचन के अनुसार आपने उनसे बातचीत किया है, मैंने तुम्हारे दुख के हाल को देखा है।
Yes, Lord. Yes.
Hallelujah, yes my Lord Jesus. आज उस दुख को पिता आप दूर करें, आज उस दुख को प्रभु जो इनके लाइफ में है प्रभु जी, जो ये किसी से नहीं कह पा रहे हैं प्रभु, वो आज प्रभु आपने वो सुनकर अपने वचन से बोला है कि मैं तुम्हारे दुख के हाल को जानता हूँ।
Mm. हाँ। Yes.
हाँ मेरे प्रभु, आज वो दुख आनंद में बदल जाए, हाँ वो परिस्थिति बदल जाए, क्योंकि प्रभु जो तेरे नजदीक आता है उसके जीवन में एक बड़ा परिवर्तन आता है, और वही बड़ा परिवर्तन परमेश्वर हम इनके जीवन में चाहते हैं।
Yes. Yes, Jesus. हाँ। Yes.
हाँ प्रभु, आपके बेटे के जीवन में, आपकी बेटियों के जीवन में, आपके लोगों के जीवन में जो आप पर भरोसा कर रहे हैं, जो दिन रात आपकी उपासना कर रहे हैं, जो दिन रात तेरे वचन पर ध्यान करे हुए हैं प्रभु, यदि आज ऐसी परिस्थिति है जब प्रभु जी वो दुख में है प्रभु, अपने दुख में भाग रहे हैं प्रभु जी, एक लंबी दौड़ में चल रहे हैं पिता, आपसे दुआ है कि आप सुधि लीजिए, आप उनके साथ में होइए प्रभु।
Yes. हाँ। Yes, Lord. Yes. हाँ प्रभु। Yes. Mm. Yes. Mm.
धन्यवाद करते हैं, आपने कहा है मैं तेरे शोक को नृत्य में बदल दूंगा, मैं तेरे दुखों को आनंद में बदल दूंगा।
Yes, Lord. Yes.
आज इसी प्रकार यीशु मसीह इस वचन की घोषणा, इसका अनाउंसमेंट आज आपके लोग उनके परिवार में, उनके जीवन में करते कि पिता इनके परिवारों के दुख, इनके जीवन के दुख आनंद में बदल जाएं।
Amen.
धन्यवाद परमेश्वर पिता।
Amen.
आज शाम में मेरे प्रभु जी, हम नहीं जानते इनके दुख का विषय क्या है प्रभु, हम हाँ मेरे प्रभु, परंतु आप जानते इनके दुख का विषय क्या है।
Yes.
आप उनके जीवन में कार्य करें, वो बोल रहे, वो बयां कर रहे, वो खुलकर कह रहे हैं पिता हमारे जीवन में ये दुख है।
Yes.
हाँ मेरे खुदावंद, इस समय आपके बेटे बेटियां उस बातों को कह रहे हैं प्रभु, उसी बात को हम आपके आगे रखते हैं पिता कि आप उस बात को पूरा करें मेरे खुदावंद।
Yes. Hmm. Yes, Lord. Yes.
प्रभु यदि ये जॉब के लिए दुखी है पिता, यदि एक जीवन साथी के लिए दुखी है, यदि अपने बच्चे की लाइफ को देखकर दुखी है, यदि खुद के जीवन को देखकर दुखी है, यदि परिवार में कुछ ऐसी समस्या, ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो गई कि जो बहुत दुख भरी है, या फिर गलत योजनाएं ऐसी बन गई जो दुख भरी हैं प्रभु, तो आज सब कुछ इनके जीवन से दूर होने पाए प्रभु।
Yes. हाँ. Yes, Lord.
आप इन्हें ढाढ़स दे, आप इन्हें मजबूत करें कि हाँ मेरे प्रभु आप सब कुछ बदलने पर हैं खुदा।
Hmm. Yes.
प्रभु आज की आज की सुंदर सुबह में परमेश्वर सब कुछ इनके लिए नया हो, नई सुबह में सब कुछ इनके लिए नया हो और ये बहुत आशीषित हो।
Yes. Amen.
आज वो सुख शांति इनके जीवन में आए, आज वो आनंद इनके जीवन में आए, आज वो खुशी इनके जीवन में आए और इनका दुख दूर हो जाए, इनकी चिंताएं दूर हो जाए, इनकी समस्याएं दूर हो जाए, इनके संकट दूर हो जाए, मुसीबतें दूर हो जाएं और प्रभु ये परिस्थितियां बदल जाएं मेरे प्रभु।
Yes. Yes. Yes, Lord. Hmm. Yes. Yes. यीशु के
आज की सुबह में इनके कामों को सफल करें, ये जहां कहीं भी जाए आने जाने में सुरक्षा दे, दुर्घटनाओं से, एक्सीडेंट से, घर में भी पिता आप इन्हें सुरक्षित रहें और घर से बाहर भी इन्हें आप सुरक्षित रखें मेरे खुदा।
Yes. Yes. Amen.
धन्यवाद। आपके लहू के बाड़े में आपके लोगों को, उनके बच्चों को, उनके परिवार को हम रखते हैं पिता, क्योंकि प्रभु आप हमारी प्रोटेक्शन है, आप हमारी मजबूत ढाल है।
Yes.
You are our strong shield Lord Father.
Yes.
धन्यवाद करते हैं प्रभु यीशु मसीह, आप हमारे स्ट्रांग होल्ड हैं प्रभु, हम आपका धन्यवाद करते हैं। हम सब कुछ आपके हाथों में देते हैं। आज के दिन में इनके कामों को सफल करें, इनके रुके हुए कामों को बनाएं, इनकी छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी जरूरत पूरी करें पिता।
Yes.
इनके लिए प्रभु आप वो काम करें जो असंभव है और पिता इनके कर्जों से छुटकारा दे, फाइनेंशियल प्रॉब्लम से छुटकारा दे, इन्हें कर्ज मुक्त करें, लोन से मुक्त करें और ऐसे प्रॉब्लम जो इनके लिए असंभव जान पड़ता है वो आप इनके जीवन में संभव करें परमेश्वर।
Yes. Yes. Thank you.
धन्यवाद पिता। जो इस समय बीमार है, अस्वस्थ है, यीशु मसीह नासरी के नाम से पिता वो बीमारी से छुटकारा पाएं। यीशु मसीह जिनके प्रभु अंदरूनी अंग प्रभु काम करने बंद कर दिए हैं प्रभु जी, यदि हार्ट में ब्लॉकेज है प्रभु, लंग्स में ब्लॉकेज है प्रभु यीशु मसीह, प्रभु जी प्रभु स्टमक में कोई प्रॉब्लम है पिता परमेश्वर, प्रभु किडनियों में प्रॉब्लम है, लीवर में प्रभु प्रॉब्लम है, यीशु के नाम से वो दूर हो जाए, इनके शरीर चंगे हो जाए, वो बॉडी पार्ट्स हील हो यीशु मसीह के नाम से प्रभु जी।
Amen. Yes. यीशु के नाम। Amen.
इनके प्रभु जी यदि ब्रेन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है वो दूर हो जाए यीशु के नाम से।
यीशु के नाम।
सर के बालों से लेकर पैर के नाखूनों तक जो भी बीमारी इनके शरीर में पाई जाती है, जहां कहीं भी पाई जाती है, यीशु के नाम से वो दूर हो जाए। हाँ मेरे प्रभु, आपने अपने लोगों को छू लिया है पिता, अपने वचन के आधार पर तूने उन्हें चंगा कर दिया है प्रभु।
Amen. Thank you, Jesus. Hmm.
हम ये विश्वास करते हैं प्रभु जी, आज के दिन में प्रभु जी आप इनके साथ में होएं, इनकी रक्षा करें, इनकी ज़रूरतों को पूरा करें और इन्हें प्रभु इस दिन के आनंद में भरे परमेश्वर पिता।
Yes. Hmm. Yes.
धन्यवाद इनकी जिन्होंने अपने राज्य, आपके राज्य में अपने बीज को हर्ष और आनंद के साथ में बोया है, यीशु सौ गुना कटनी करने पाए, फलवंत हो, आशीषित हो खुदा, और उनके घर कमाई में बरकत हो पिता परमेश्वर। आप यीशु उनके परिवार पर किसी भी भली वस्तु की घटी कमी ना होने दे, वरन सब कुछ आप पूरा करें पिता।
Yes.
धन्यवाद यीशु मसीह। आज जितने भी लोग पिता अपने कमेंट में प्रभु जिन्होंने प्रार्थना निवेदन दिया है, फ़ोन कॉल करते हैं अपने क-, प्रभु जी मैसेजेस में प्रभु जी, Instagram टेलीग्राम में, फेसबुक में परमेश्वर निरंतर प्रभु जी अपने प्रार्थना निवेदनों को भेजने प्रभु एक एक भाई बहनों को पिता आपके आगे रखते हैं और कहते हैं प्रभु उनकी चिंता आप करते हैं, आपने उनके दुख के हाल को देखा है, आप उनके जीवन में सॉल्यूशन दे प्रभु।
Yes. Yes. Amen.
धन्यवाद के साथ सब कुछ में आपको आदर देते हैं, महिमा देते हैं प्रभु, जलाल देते हैं प्रभु, यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।
Amen. Amen.